हलो फ्रेंड्स आज हम Poco M2 Pro और Realme 6 का कंप्रेजन करने वाले हैं कौन सा फोन सही है और कौन सा फोन खरीदना सही होगा यह जाने के लिए आखिर तक बने रही है तो पहले बात करते हैं दोनों के डिस्प्ले के बारे में पोको M2 Pro में आपको 6.6 इंच का फूले डिस्प्ले मिलता है और इसमें गोर्निल गोरिला गलास 5 का प्रोटेक्शन मिलता है इसमें रिफ्रेश्टेट 60Hz के साथ आता है वही अगर बात करें तो Realme 6 के बारे में इसमें 6.5 इंच का फूले डिस्प्ले आता है और इसमें Cornell Gorilla Glass का 3 protection आता है इसमें refresh rate 90 Hz के साथ आता है जो की एक plus point बन जाता है Realme phone के लिए तो अगला comparison करते हैं डिजैन और build quality के बारे में Poco M2 Pro आता है Glass Pack के साथ इसमें Cornell Gorilla Glass 5 के protection भी मिल जाती है वही अगर बात करें तो Realme 6 के बारे में उसमें plastic bag आता है जो Glass Finish के साथ आता है दोनों की डिजैन premium में दोनों का in-end feel है premium में अगर मुझे एक चुनना हो तो देखने में look wise Realme 6 better है Poco M2 Pro से अगर बात करें दोनों के processor की तो Poco M2 Pro में लगा हुआ Snapdragon 720G वही पर बात करें Realme 6 के media टेखे लेओ G90 processor की तो यह processor Poco M2 Pro से आगे निकल जाता है Realme 6 के processor में आप अच्छी gaming का express ले सकते हो वही पर Poco M2 Pro processor थोड़ा पीछे रह जाता है अगला comparison करते हैं इनके cameras के बारे में दोनों के दोनों ही phone में 16 Megapixel का selfie camera लगा हुआ है पीछे की तरफ Realme 6 में quad camera है जो की 64 Megapixel का primary sensor, 8 Megapixel का wide angle, 2 Megapixel का micro lens और 2 Megapixel का dip के लिए वही पर Poco M2 Pro के camera design Redmi Note 9 Pro जैसी है एकदम same to same इसमें 48 Megapixel का primary sensor, 5 Megapixel का micro lens बाकी wide angle और depth camera दोनों smartphone में same ही है Realme 6 के primary lens से अच्छी picture quality आती है Poco M2 Pro से compare करें तो अगर बात करें battery backup की तो Realme 6 में आती है 4300 mh की battery वही Poco M2 में आ जाती है 5000 mh की बड़े battery बैटरी की बाबल में Poco आगे निकल जाता है उसी के साथ दोनों smartphone में C type charging आती है Poco M2 Pro में 33W का fast charging support करता है वही Realme 6 33W के charging support करता है लेकिन Poco M2 charging होने में लगबग 85 minutes लागाता है जबकि Realme 6 सिर्फ 60 minutes लेता है full charging के लिए वैसे बात करें तो दोनों phone के किमत में सिर्फ 1000 रुपय का परक है अगर आपको gaming का शौक है तो definitely आपको Realme 6 करेंना चाहिए लेकिन अगर आप gaming का शौक नहीं रखते और आपको design से कोई मतलब नहीं तो आप प्रोको M2 Pro के तरफ जा सकते है अगर आपको यह वीडियो अच्छी लिएओ तो लाइप सस्क्राइब चेर कर लिए आपसे लिए में एसे वीडियो शर्रोज बातर होंगा